क्या आपको बता है कि भारतिये नोटों के पीछे जो तस्वीर छपी होती है वो किसकी है हर नोट के पीछे एक अलग तस्वीर होती है ये तस्वीरे क्या है और कहां से ली गई है चलिए जानते है 10 रुपे के नोट के पीछे कोणांक के सूर्य मंदिर की तस्वीर छपी हुई है जो उडीशा में स्थित है इस मंदिर को गंगदेव के राजा नरसिम्हा प्रथम ने बनवाया था इस मंदिर की खासियत ये है कि इसे युनेसको की विश्य विरासत स्थल में भी शामिल किया जा चुका है 20 रुपे के नोट के पीछे माउंट हैरियर नेशनल पार्क की तस्वीर छपी हुई है ये पार्क अंडमा निकोबार दीप सम्हू में इस्थित है 50 रुपे के नोट के पीछे करनाटक के हमपी में मौचूद रत का चित्र है ये नगर प्राचीन विजय नगर सामराज्य की राजधानी था 100 रुपे के नोट के पीछे गुजरात की रानी की वाव का चित्र है जिसे रानी की बावली भी कहते हैं ये गुजरात के पाटन में इस्थित है इसका निर्माड राजा भीनदेव की पतनी रानी उदयमती ने करवाया था 200 रुपे के नोट पर साची का इस्तूप है बौद धर्म के अनुसार इस स्तूप का निर्माड समराट अशोक ने करवाया था 500 रुपे के नोट के पीछे लाल किले की तस्वीर है इस किले का निर्माण मुगल शाशक शाजहाने करवाया था इसके निर्माण में लाल बलुआ पत्थर का इस्तमाल होने के कारण इसे लाल किला के नाम से जाना जाता है 2000 रुपे के नोट पर मंगल यान की तस्वीर छपी हुई है जो भारत के मंगल विशन की सफलता को प्रदर्शित करता है भारत ऐसा पहला देश है जिसने पहले ही प्रयास में मंगल ग्रह के कख्षा में मंगल यान को प्रविष्ण करवा दिया था फिलाल इस वीडियो में इतना ही ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले झाल